दोस्तों, मोटापा, Joint Pain, पेट में गैस बनना, ये सारे एक दूसरे से जुड़े हुए चीज़ हैं। अगर आप एक को ठीक करते हो डेफिनेटली बाकी दो चीज़ भी कंट्रोल में आ जाएंगे। पेट अगर आप ठीक कर लिए यानी Acidity, गैस्ट्राइटिस, Constipation से बच लिए, वो भी बिना दवाई के, तो आपका मोटापा भी कम होगा, Joint Pain में भी फायदा होगा, यानी ओवरऑल आपका जो शरीर है उसमें फ़ायदा पहुंचेगा और आपको कम पेन या फिर पेन जीरो के बराबर हो जाएगा। जॉइंट में अगर किसी भी तरीके की समस्या है तो वो आपका वजन भी बढ़ाएगा क्योंकि एक्टिविटीज आपकी कम होगी। Constipation है, गैस्ट्राइटिस है, Acidity है, तब भी आपका काम करने को मन नहीं करेगा और आपका मोटापा भी बढ़ेगा, साथ साथ आपका Joint Pain भी होगा। तो चलिए तीनों प्रॉब्लम को एक साथ में ही सॉल्व करते हैं। कैसे? पहला जो चीज़ आपको लेना है वो है दोस्तों अजवाइन, और साथ में लेना है दोस्तों आपको जीरा। जीरा और अजवाइन का कॉम्बिनेशन दोस्तों बहुत अच्छा है। भून लीजिएगा थोड़ा, भून के इसको मिक्सी में अच्छे से पाउडर बना लीजिएगा। जब इसको आप पाउडर बनाते हो सेम क्वांटिटी होना चाहिए। साथ में दोस्तों थोड़ा सा हींग और ब्लैक सॉल्ट भी मिला सकते हो आज पर योर टेस्ट। ये दोनों चीज़ को आप इसमें ऐड करना है। मेन जो आपका इंग्रेडिएंट्स हुआ वो है आपका जीरा और अजवाइन, साथ में थोड़ा सा हींग और काला नमक आपको मिलानी है। मिला के जब ये अच्छे से पाउडर बन जाए चारों चीज़, इसको ग्लास के बॉटल में आपको संभाल के रखनी है कम से कम पंद्रह दिन में, फिर नया बनानी है, यानी फिफ्टीन डेज का खुराक आपको तैयार करनी है। सुबह और शाम आप इसको एक एक चम्मच, चाय के चम्मच में एक एक चम्मच गुनगुने पानी में डाल के पीना है खाली पेट, सुबह खाली पेट भी, शाम को भी खाली पेट। और अगर आप चाहते हो थोड़ा क्वांटिटी बढ़ाने के लिए पहले हफ्ता भर छोटे चम्मच में एक चम्मच लीजिए, उसके बाद थोड़ा और हाफ चम्मच में ऐड इन कर सकते हो जब आपका आदत बने तो। दूसरी बात है, गुनगुने हालत में भी आप इसको पियो तब भी लाभ होगा, अगर नॉर्मल पानी में भी डाल के पियोगे तब भी दोस्तों लाभ होगा। विंटर बारिश ये सब जो समय है इसमें आप गुनगुने हालत में पिएं, चाहें तो चार पांच ड्रॉप लेमन का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हो। दोस्तों आपका वेट लॉस होगा अगर आप गर्म पानी में डाल के लेते हो, सबसे बेस्ट होता है गर्म पानी में चाय के तरह आप इसको पियो। दूसरा है कि आपका Joint Pain धीरे धीरे कम होगा और बिना दवाई के आप आर्थराइटिक जो चेंजेस हो रहा है आपके शरीर में वो कम होने लग जाएगा। जिसे सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है, कमर में दर्द यानी बैक पेन रहता है, हील पेन रहता है, नी में घुटने में पेन रहती है, हर एक छोटे छोटे जॉइंट बड़े बड़े जॉइंट में पेन रहता है, उसमें कमी आएगा। तंदुरुस्त आप महसूस करोगे यानी आपको हेल्दी फीलिंग्स होगी।
दिन भर आपका थकान जो लग रहा है वो नहीं होगा, रात में नींद अच्छा होगा। ब्लड प्रेशर दोस्तों नॉर्मल होगा, यानी अगर हाई ब्लड प्रेशर है नॉर्मल होगा, कम होते जाएगा और समय के साथ साथ ठीक भी हो जाएगा। हार्ट की समस्या भी दोस्तों इससे ठीक होती है, क्योंकि वायु दोष, वायु विकार, ये सब समस्या दोस्तों हार्ट के लिए हमेशा अहितकारी यानी नुकसानदायक हुआ है। तो ये जब गैस ही नहीं बनेगा तो आपके हार्ट को भी दोस्तों ये प्रिवेंट करेगा, हार्ट अटैक से आप बचोगे। कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका अजवाइन और जीरे का प्रयोग से कम होगा और आपका टोटल कोलेस्ट्रॉल आप दो महीने तीन महीने में चेक करके भी देख सकते हो। इसका प्रयोग करने से आपका टोटल कोलेस्ट्रॉल कम होगा, खास करके बैड कोलेस्ट्रॉल का लेवल तो बिल्कुल घटेगा। टीजी जिनको ज़्यादा रहता है, हींग और आपका जीरा, अजवाइन, ये सब का प्रयोग उस लेवल को दोस्तों कम कराएगा और आपको हाइपर होने से बचाएगा। चलिए, तो ये बढ़िया रहा आपके लिए दोस्तों। Joint Pain, आपका ब्लड प्रेशर, ओबेसिटी यानी मोटापा, साथ में गैस्ट्राइटिस, Acidity, Constipation की समस्या ठीक होगा। तो शाम एक बारी और सुबह एक बारी, चाहे तो इवनिंग के जगह आप डिनर के बाद भी दोस्तों इसका इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे आपको सुबह खुलकर पेट भी साफ होगा, रात में इंसोम्निया की प्रॉब्लम भी दोस्तों सॉल्व होगी। तो पहले आप सुबह एक बारी शुरू कर लो, चार पाँच दिन पी लो, उसके बाद फिर शाम का डोज भी लेना शुरू करो। ऐसे करके बॉडी के साथ इसको एक्वेंटेड होने दीजिए। नहीं आराम से पी सकते हो तो सुबह शाम पिया करो और आपको डेफिनेटली लाभ होगा। आशा करता हूँ दोस्तों मॉर्निंग इवनिंग अगर आपका पेट साफ हुआ तो आपको कोई बीमारी छू नहीं सकता। हजारों टिप्स मैं ऐसे अपनी किताब my health in my hand में दिया हूँ। ये एक तरह से आपके घर आप एक डॉक्टर मंगवा रहे हो जो आपको गाइड करे, यानी ये एक तरह से गाइड बुक है, रेफरल बुक है। ये आपको बताएगा कि किस तरह से आप अपनी हिफाजत करोगे। हजारों टिप्स, ACUPRESSURE का पूरी ज्ञान, आयुर्वेद कैसे आप घरों में अपने आप में इलाज कर पाओगे, अपना हिफाजत कर पाओगे, पूरी डिस्क्रिप्शन फोटो के साथ। आशा करता हूँ इसका फ़ायदा जो लोग उठा रहे हो ठीक है, जो नहीं उठाए हो तत्काल अमेजन से मंगाए या फिर हमसे डायरेक्टली मंगा सकते हो। Double eight two double six seven six three zero three में व्हाट्सअप डालें। स्पाइन की अगर समस्या है दोस्तों, छब्बीस सत्ताईस साल से इसी फील्ड में काम कर रहा हूँ, आपको सर्जरी नहीं करना पड़ेगा। कोई भी डॉक्टर कहा है सर्जरी करने के लिए, आप मुझे हमारे रिपोर्ट और फिल्म भेजो, डेफिनेटली हम इसमें कामयाब होंगे। हमारी कामयाबी का मतलब है आप सेहतमंद रहोगे और आपको सर्जरी नहीं कराना पड़ेगा। चलिए फिर अगला वीडियो में मिलते हैं। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।